हमें जाहतर लोग जब भारत के पुलिस कार्स को इमेजन करते हैं तो हमारे दिवांग में ये वाली गाड़ी आती है है ना या फिर ये या फिर हदसेया दिये ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले कई दस्टकों से भारत में पुलिस की डूटी के लिए बहुत जादा बेसिक और ओ देवलपिंग नेशन के पास भी नहीं मिलती है जैसे कि फिर चाहे वो इनोवा हो क्रेटा हो टाटा सफारी नेक्सॉन डी मैक्स या फिर ट्योटा की है लक्षी क्यों ना हो इंडिया की स्टेट पुलिस के पास एक से बढ़कर एक गाड़िया आज की डेट में हमें देखन और इस वीडियो को मैंने मेजर ली तीन पार्ट के अंदर डिवाइड किया है जिनके अंदर हम पुलिस को सेंक्शन करी जाने वाली इन गाड़ियों के बारे में बहुत ज्यादा घहराई में जानेंगे जिसमें की सबसे पहले हम बात करेंगे कि यह जो पुलिस को इतनी मह ताकि हम ऐसी बड़िया बड़िया वीडियो और भी जादा लेकर आ सकें तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले सवाल पर आते हैं तो यार पुलिस को इतनी महगी कार्स मिलनी चाहिए या नहीं ये समझने के लिए हमें बात करनी चाहिए इंटरनेट पर अविलेबल एक आर्टिकल की जिसे अभिशेक जहाग नाम के एक व्यक्ति ने पोस्ट किया था अभिशेक जहाग ने पुलिस के दिन चर्य को जानने के लिए लगबग उनके साथ 12 घंटे उनकी PCR वैन के अंदर गुजारे और उनकी जो अब्जर्वेशन थी वो काफी जादा हैरान कर देने वाली थी PCR यानि की पुलिस कंट्रोल रूम मोबाइल कहलाने वाली यह जो गाडियां होती है यह पुलिस स्टेशन का एक बहुत ज़्यादा एहम हिस्सा होती है और जिस पर्टिकुलर कार में ऑथर थे वह थी ट्योटा की वाइट इनोवा जो की आप 10-12 घंटे भुताना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है इतना मुश्किल की on duty कॉंस्टेबल के मुताब कि पुलिस की ड्योटी इतनी ज़्यादा मुश्किल होती है कि कई बार तो ऐसा होता है कि घर जाने के बाद रोटी खाने का मन भी नहीं करता है और यह उन कॉंस्ट करते ही है ना अगर हम भारत से बाहर निकल के दुनिया के कुछ उन देशों की बात करें जिनका law and order हमारे देश से भी जादा मजबूत है तो हमें यह पता लगता है कि पुलिस फोर्स पर बहुत ज्यादा पैसा खर्च किया जाता है भार के देशों में फॉर एक्जांपल नंबर ऑफ गोड वहिकल्स का ही कारणों की वैसे बहुत ज़्यादा इंपोर्टन हो जाते हैं पुलिस वालों के लिए ऐसा नहीं है कि पुलिस वालों की गाड़ियां तेज हैं तो सिर्फ वो जीटिये 5 जैसे पुलिस चेस के अंदर ही काम आएंगी एक तेज कार जो होती है कि पुलिस वाले बहुत ज़्यादा लंबे समय तक पेट्रोलिंग अगरा करते हैं अपनी गाड़ियों के अंदर और बहुत जार टाइम स्पेंड करते हैं इसलिए उनके लिए कमफेटेबल और एक सेफ गाड़ी होना भी ज्यादा दाहूरी होता है काफी और यही रीजन है जिसकी वएसे हमाई देश के अंदर भी तेज रिलाइबल और कमफेटेबल गाड़ियों की ज़वरत है जो की रिस्पॉंस टाइम को कम करें और सस्पेक्ट को भी सेफली वापिस लेकर आने में मदद कर पाएं एंद इनफेक्ट हमारी गौवर्मेंट इसके उपर काम कर भी रही है उनकी कुछ स्कीम की मदद से जैसे कि भारत सरकार दोरा लांज करी जिसमें पुलिस फोर्स के ओवरॉल अपडेट करने की बात करी गई है और उसके लिए एक अच्छा बजट और अच्छे इनिशेटिव भी ले जा रहे हैं लेकिन यह जो पुलिस का मामला है ना वह हमारे सविधान के सेवन शेडूल के मुताबिक स्टेट की जिम्मेदारी होती है यानि की पुलिस फोर्स स्टेट के निर्देश अनुसार काम करती है और ऐसे में कौन सी स्टेट कितना बजेट स्पेंड करेगी या कितनी effectively पेंड करेगी यह सब कुस स्टेट पर ही निर्भर करता है और अगर आप इसके प्रिक्र्मेंट प्रोसेस को समझना चाहते देना और बाकी जो पुलिस फोर्स है उसको इनकैपेबल और पुरानी गाडियों पर छोड़ देना एंड ऐसा ही कुछ CAG की एक रिपोर्ट में भी देखने को मिला जब CAG यानी की कॉम्ट्रोलर एंड अडिटर जनरल ऑफ इंडिया ने केरला की को अडिट करा तो उन्होंने ये पाया कि केला की पुलिस ने सीनीरं ऑफिसर के लिए expensive गाडियां खरीद आंधि और बाकि पुलिस वालों को में वहसांब के अशाप से गाडिया नहीं खरीद के दी हैं बेलकि अलग-अलग statement अलग-अलग police cars हमें देखने को मिलती है और गाड़ी कौन सी होगी और कितने की होगी यह पुलिस के उपर ही डिपेंड करता है यहां लेकिन गाइडलाइन ज़रूर होती है जिसका ध्यान रखते हुए ही गाड़ी खरीदनी पड़ती है और जब इस ही जानते हैं क्या करेंगा इникे बारे में जानके है ना तो इस लिस्ट में सबसे पहले आती है चन्नाई पुलिस डीज अपने फ्रीट के इंदर 25 चेंज करवाया है इनकी जो सीटिंग पोजिशन है वो चेंज करी गई है और साती साथ इनके अंदर अलोई वील्स के बजाए स्टील रिम्स दिये गए हैं अच्छा वैसे केला पुलिस अकेली नहीं है जिसके पास 4x4 हो पंजाब पुलिस ने भी रिसेंटली 129 टोयोटा हायलक्स को अपनी फ्लीट के अंदर एड़ किया है अपनी रिक्वायर्मेंट के एसाब से चेंजिस करवाने के पाद इन टेयोटा हायलक्स के अंदर स्पेशिलाइस टूल दिये गए हैं ताकि ड्रिंक और ड्राइविंग एंड ओवर स्पीडिंग को कॉम्बैट किया जा सके और ये टेयोटा हायलक्स पंजाब पुलिस ने अपनी एक सड़क सुरक्षा फोर्स के लिए है जो की 16 सो लोगों क टीम है और 5500 किलोमेटर को कवर करती है अभी तक मैंने आपको जितनी भी पुलिस कार्ज बताई है ना उन सब में से सबस्यादा यूनीक कार्ज खरीदी हैं कॉलकाता पुलिस ने क्योंकि कॉलकाता पुलिस ने रिसेंटली 226 यूनिट सार्टा नेक्सान एवीज की खरीद वाली है special police cars की fleet वैसे बस यहीं तक सीमित नहीं है मध्यपरदेश द्वारा टार्टा सफारी का इस्तेमाल किया जाता है यू पी और महराश्टा पुलिस टार्टा जीनॉन का इस्तेमाल करती है करनाठकाउ अ हर्याना पुलिस के पास अल्टी का देखने को मिलती है और महें है तो इंडियन फोर्सेस ने अभी बस उडान भरना शुरूरी करी दिन बहुत जल्दी बहुत यह तरक्की कर ली लेकिन अगर हम इने बहार के देशों से कंपैर करें तो अभी भी हमें बहुत आगे जाने की ज़रूत है जैसे कि अगर हम अमेरिका की बात करें तो यहां पर जापान में कई तरीगे की छोटी से बड़ी गाड़ियां इस्तिमाल करी जाती है लेकिन उनकी एक प्राइम कार है ना जो टॉप टियर गाड़ी है वो है लेक्सस की LC 500 जो की एक 441 होस पावर के वीए टेंजिन के साथ आती है हाँ यह थोड़ी स्पेशल है कम देखने को मिलती है लेकिन यह भी उनके पास है इटली की बात करें तो उनके पास जातर अलफा रोमेयो की गाड़ियां होती है जो कि पुलिस डूटी को निभाती है और फोर्ड की वह SUV इस्तेमाल करते हैं और पुलिस फ्लीट की अगर हम बात करी रहे हैं तो UA की बात तो करना बनता ही है क्योंकि उनके पास सबसे जादा स्पेशल फ्लीट होती है पुलिस कार्स की उनके अंदर जाहतर SUV भड़ी पड़ी होती है वह भी एक से एक SUV और अभी जो डुबाई ड्रोन तक मिलते हैं इन रेगुलर मोस्ट यूजल चॉइस के इलावा हमें दुबाई पुलिस के पास एक अच्छी खासी बड़ी सूपर कार्स की फ्लीट भी देखने को मिलती है जिसमें की फरारी एफफ लंबॉगनी एवेंटेडर बेंटली कॉंटिनेंटल जीटी बें आप ये भी समझ पा रहे होगे कि कैसे इंडियन पुलिस भी काफी हद तक भाहर के डेवलप्त देशों के पुलिस की तर्स पर कार खरीज रही है और आगे बढ़ रही है लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या लगता है क्या ये पैसो की बरबादी है या फि में विचार कमेंट्स के अंदर जरूर छोड़िए थैंक यू